हेलो स्टूडेंट्स, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं, अगर आपके पास एक सर्कुलर arc है, अगर वो चार्ज है तो उसके सेंटर पर कितना ELECTRIC FIELD होता है। तो चलिए शुरू करते हैं। हमारे पास एक सर्कुलर arc है जिसको मैंने पॉजिटिव चार्ज दिया, वो पॉजिटिव चार्ज इसकी लेंथ पर यूनिफॉर्मली डिस्ट्रीब्यूट हो चुका है। ये डिस्टेंस मान लेते हैं, इसकी radius जो है वो r है, ये एंगल फाई है, इस पर हम एलिमेंट्री लेंथ मानेंगे जिसकी जो एंगुलर विड्थ है वो डी थीटा है, this is angular width d theta, और ये हमारा एक्स एक्सिस है। इस एक्स एक्सिस से ये जो एलिमेंट्री लेंथ है ये थीटा एंगल दूर है, ये एंगल जो है थीटा है आपका। यहां से अगर मैं ELECTRIC FIELD निकालूं इस पर तो पॉजिटिव चार्ज की वजह से ELECTRIC FIELD आउटवर्ड आएगा, और ये डीएल लेंथ जो है छुटकू सी लेंथ है डीएल, तो छुटकू सी डीएल लेंथ की वजह से जो ELECTRIC FIELD होगा वो भी छुटकू सा होगा और उसकी वैल्यू हो जाएगी dE। अगर ये एंगल थीटा है तो ये सामने वाला एंगल भी क्या रहेगा, थीटा रहेगा, तो उसमें जो ये वाला कंपोनेंट है ये बन जाएगा dE cos theta और ये वाला कंपोनेंट बन जाएगा dE sin theta। हम जानते हैं कि पॉइंट चार्ज की वजह से हमारे पास कितना ELECTRIC FIELD होता है। पॉइंट चार्ज की वजह से हमारे पास ELECTRIC FIELD होता है E equals to K Q by R square. अब अगर मैं हमारे पास कंटिन्यूस चार्ज बॉडी है, इसके अपने छोटा सा पार्ट एज्यूम किया है, let us से छोटे से पार्ट पर जो चार्ज है वो है dq, और इस छोटे पार्ट की वजह से ELECTRIC FIELD है वो है dE। तो जो dE की वैल्यू हमारे पास हो जाएगी dE equals to K dq by R, जो है ये radius capital R assume करी है तो R के बदले कैपिटल R का स्क्वायर बन जाए, dq upon d theta. Since हमारा जो Q charge है वो पूरे एंगल में फाई में, एक एंगुलर रिंग फाई में डिस्ट्रीब्यूट है, तो जो चार्ज डेंसिटी वो यहां पर आएगी वो आएगी Q by phi. तो dq यहां से अगर मैं निकालूं तो dq मुझे मिल जाएगा यहां से Q by phi साथ में d theta. इस वैल्यू को अगर यहां पुट किया जाए तो ELECTRIC FIELD हमें मिल जाएगा dE equals to, dE equals to K Q d theta upon phi r square. हमने यहाँ पर एक छोटा सा एलिमेंट्री लेंथ ली, उसकी वजह से ये दो फील्ड बने। अगर मैं यहाँ पर भी एक एलिमेंट्री लेंथ और ले लूँ सेम, तो उसकी वजह से जो फील्ड बनेगा वो ऐसे बनेगा। ये फील्ड की वैल्यू भी dE होगी because length हम सेम ले रहे हैं और सेम एंगल थीटा पे ले रहे हैं इसको। इसको भी हम कंपोनेंट में रिजॉल्व करेंगे तो जो उसका ये वाला कंपोनेंट है ये बनेगा dE cos theta, और ये वाला एंगल बन जाएगा, ये वाला कंपोनेंट बन जाएगा dE sin theta। तो ये वाला dE sin theta से वाला dE sin theta cancel out हो जाएगा और dE cos theta dE cos theta add हो जाएंगे। ऐसे ही मैं अगर यहाँ पे एक dl assume करूं तो उसके यहाँ पे भी एक dl होगा, वो dl उस dl के साइन वाले पार्ट को कैंसिल आउट कर देगा, कॉस वाला पार्ट को फिर से ऐड कर देगा। मीन जितने मैं dl यहाँ लूंगा उसका कॉस वाला पार्ट ऐड होते जाएगा और साइन वाला पार्ट जो है मेरा वो कैंसिल आउट होते जाएगा। तो नेट ELECTRIC FIELD जो मुझे मिलने वाला है वो मिलेगा dE, जो E net मुझे मिलेगा वो मिलेगा dE cos theta. देखो इसको नेट मान लेता हूं, एक की वजह से डी कॉस थीटा आ रहा है, दो की वजह से टू डी कॉस थीटा आ रहा है, तो सारे के सारे अगर मैं डी एल डी एल को ऐड कर दूं तो मुझे मिलेगा डी ई कॉस थीटा का इंटीग्रेशन। अब करना कुछ नहीं आपको, सिंपली आपको यहाँ पर डी ई की इस वैल्यू को उठा के पुट कर देना है, K Q D theta upon phi r square साथ में कॉस थीटा। तो इंटीग्रेशन थीटा के रेस्पेक्ट में हो रहा था, कॉस थीटा का इंटीग्रेशन को बाकी कॉमन ले लेंगे, तो ई नेट हमारे पास बचेगा K Q by phi r square cos theta d theta. और थीटा का जो लिमिट जा रही है आप देखो यहाँ पर थीटा एंगल को मैं बैक साइड ले जाऊं तो बन जाएगा माइनस फाइव बाई टू, इधर ले जाऊं तो प्लस फाइव बाई टू। उसका रीजन ये है कि ये एंगल जो है आपका फाइव है, फाइव बाई टू है, ये माइनस फाइव बाई टू और इधर को प्लस फाइव बाई टू। तो इंटीग्रेशन की लिमिट आ जाएगी माइनस फाइव बाई टू से प्लस फाइव बाई टू तक। तो K Q upon phi r square cos theta का इंटीग्रेशन हो जाएगा साइन थीटा, साइन थीटा, और लिमिट हो जाएगी माइनस फाइव बाई टू से प्लस फाइव बाई टू। तो पीछे ELECTRIC FIELD की वैल्यू मैंने एज it is उतार दी है। अब यहाँ अगर वैल्यू को पुट किया जाए तो K Q upon phi r square sine phi by two minus sine minus five by two, minus को बाहर कॉमन ले लेंगे तो K Q upon phi r square, तो sine phi by two plus sine phi by two, ये बन जाएगा आपका टू साइन फाइव बाई टू। तो ELECTRIC FIELD आपका बचा K two K Q upon phi r square, K Q अगर आप रख दो तो two Q upon four pi epsilon naught phi r square. तो ये आपका ELECTRIC FIELD मिल जाएगा at center due to a charge uniformly charge arc. आज के लेक्चर में इतना ही। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट करके बताइए कि आपको मेरा पढ़ाना कैसा लगता है। तो मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर पर किसी नए टॉपिक के साथ।